आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है जैव ऊर्जा के अंतर्गत काष्ठ को समझाइए। तो दोस्तों, जैव ऊर्जा जैव ऊर्जा वो ऊर्जा है जो कि हमें कहाँ से मिलती है? जो कि हमें फसलों, पेड़ों, फसल, पेड़, गोबर, ठीक है, और काष्ठ यानी कि लकड़ी आदि से हमें प्राप्त होती है। ठीक है, इन्हें हम यांत्रिक विधियों द्वारा, जैविक विधियों द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। ये जैव ऊर्जा कहलाती है। ठीक है, और ये जो हमारा फसल, गोबर, पेड़, लकड़ी आदि है, ये सभी क्या कहलाता है? ये सभी बायोमास के नाम से, ये सभी बायोमास के नाम से जाना जाता है। तो अब हम काष्ठ को कैसे बता सकते हैं जैव ऊर्जा के लिए? तो दोस्तों, कई जैसे कि यहाँ पे काष्ठ, तो गन्ने की जो पत्तियाँ होती है उसका उपयोग ईंधन के रूप में बिजली उत्पादन के लिए किया जाता है। और जो हमारा जेट्रोफा का फल होता है उसका प्रयोग भी किसके लिए किया जाता है? उसका प्रयोग किया जाता है यहाँ पे डीजल या पेट्रोल, यहाँ पे डीजल बनाने के लिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि प्रकाश संश्लेषण द्वारा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पौधों में ऊर्जा का संचय होता है। तो पौधे के प्रत्येक भाग में ऊर्जा पाई जाती है। ठीक है, तो उस जैव ऊर्जा को हम अलग-अलग विधियों द्वारा, उसी जैव ऊर्जा को अलग-अलग विधियों द्वारा हम प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, हम प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ पे इस ऊर्जा का प्रयोग हम कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों जैव ऊर्जा से हमें क्या-क्या लाभ हो सकते हैं? एक तो हमें यहाँ पे आसानी से ऊर्जा मिल जाती है। ठीक है, और ये जो है अच्छा ईंधन होता है, सबसे ज़्यादा प्रयोग किसमें किया जाता है? ईंधन के रूप में इसका किया जाता है। इसके अलावा ये जो है नवीकरणीय होता है। ये कैसा रहता है? स्रोत नवीकरणीय, यानी कि पुनः हमें प्राप्त हो जाता है। तो इस तरीके से काष्ठ जो है वो हमारा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है जैव ऊर्जा की दृष्टि से। आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।